आज हम रॉल किये बिना पात्रा बनाएंगे स्वागत है आपका मदुरा फूड हिंदी पे आप चैनल पे नहीं है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारे नए वीडियो के अपडेट आपको मिलती रहे चलो तो हम सुरू करते है ये अरबी के पत्ते है इसको हम पात्रा बनाते है वो मौन्सुन की सिजन में एजिली अवेलेबल मिलता है मार्केट में भी मिल जाता है ये पत्ते को तोड़के इसको साफ करके इसे रॉल कर लेंगे और बीच में से कट लगा के ऐसे कट कर लेंगे रॉल बनाते टाइम जो बीच का पाट रहता है वो भी सब निकालते हैं इसमें कुछ नहीं करने का ऐसे कट कर देने का चॉप कर दे तो भी चलता है और देर कप बेशन लिया है चने का हटा स्वाद के अनुसा नमक अधी चमच लाल मिर्ज पाउडर अधी चमच हल्दी पाउडर एक चमच दन्या जीरा पाउडर अधी चमच बुना हुआ जीरा उसका पाउडर एक चमच तिल और एक चमच अध्रक लसुन और मिर्ज की पेस्ट लसन ज्यादा और यह हमने जो पत्ते कट करके रखे थे वो मिक्स कर लेंगे पहले कुछ नहीं डालना है ऐसे मसाले को मिक्स कर लेंगे पत्ते को मिक्स कर लेंगे आटे के साथ और यह गूड और इमली का पानी बना की रखा था वो डालते जाएंगी और यह साधा पानी अब डालेंगे यह बोट ठीक है उसको लचीला करने के लिए पानी डालेंगे और यह बेकिंग सोड़ा पानी में डालके उसको डाल देंगे और एक ही डायरेक्शन में फेटेंगे अभी तुरन थी ग्रिस की हुई ओयल वाली थाले में सिफ्ट कर देंगे जैसे दोखला बनाते हैं न वैसे अभी स्टीमर में 15 मिनिट के लिए स्टीम होने के लिए रख देंगे 15 मिनिट के बाद जब रूम टेंपरेचर पे आए तब उसका कटिंग करेंगे ऐसे सेप आपके हिसाब से आप कट कर सकते हो रेक्टेंगर करो, स्क्वेर करो या फिर डायमन सेप कोई भी सेप आप दे सकते हो अभी इसमें तड़का लगाएंगे तड़के के लिए पैन में ओयल डालेंगे एक चमच सरसो आधी चमच मेथी दाना आप्सनल है आपको पसन है तो डालिएगा नहीं तो फिर स्किप कर सकते हो तील एक चमच तील और सरसो से ही सकटेस तो अच्छा आता है अधी चमच हिंग पाचन के लिए अच्छा रहता है अभी जो हमने पात्रे तयर किये थे कट किये थे वो डाल देंगे इसको क्रिस्पी बना नहों तो लंबे टाइम तक उसको रखेंगे नहीं तो फिर ऐसे ही निकाल देंगे जैसा आपको पसंद है वैसा आप कर सकते हो टेस्ट वैसा याता है जो हम पात्रे रॉल करके बनाते वैसा इसमें भी टेस्ट आता है अभी इसको सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और टेकोरेट करेंगे वो कद्दुकस किया हुआ कोपरे के साथ यह तयार है अपना पात्रा आपको यह वीडियो पसंद आए तो लाइक और सेर कीजिएगा और जरू से ट्राइ कीजिएगा कॉमेंट में बताएगा के कैसा बना तैंक यू